तुम्हारे घर की बेहन बेटियां अचानक तुम्हारे दर्वाजे पर आजाए तुम यह मत सोचना कि 500 काली फापा देना पड़ेगा 100 काली फापा देना ना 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 बेहन बेटियां अचानक आजाए समझ लेना कोई बेहन बेटी से पूछे जी जी आज केसे आ गई कहा जा तो बहिन बेटी के में इधर जा रही थी तो मेरा मन करा तो में मम्मी weten पपापा से मिलने भैया से मिलने === बच्चों से मिलने बतीजा बतीजे से मिलने मैं अगाई तो अगर बहिन बेटी आ जाए अचानक गुमात्त आ जाए समझ लो कोई काल अनुग लाला था उसको टालने के लिए बेहन बैटी और गवमाता आ गई है अचानक आ गई है अगले जनम में भी मैं तेरी कोक्त जनम लेना चाहूं ले इतनी भयंकर गर्मी में छुले और गेस के सामने पती ना बहा कर खाना बनाना बहुत ही मुश्किल काम होता है इसलिए भोजन का और बोजन बनाने वाले का दोनों का सम्मान करें फिर वो चाहे आपकी बेटी हो चाह आपकी पत्नी हो कोशिश अंतिम सांस तक करो या तो जीत जाओगे या सीख जाओगे ये भी याद रखना कि सही समय कभी नहीं आता जो समय अभी है वही सही है आदते और संसकार ही बताते हैं कि आप दो कौड़ी के हैं या सौ कौड़ी के दुनिया में तीन काम सबसे कठिन ह पहला विश्वास करना, दूसरा विश्वास होना और सबसे कठिन है, विश्वास बनाई रखना, जल्दी जागना हमेशा ही फाइदेमंद होता है, चाहे फिर वो नीन से हो, एहम से हो या वेहम से हो, जो व्यक्ति दूसरों की विशेश्टाओं से सीखता है, न तो उसे इर् इसका मतलब यह नहीं है, कि यह खूबसूरत होते हैं, इसका मतलब यह है कि इनकी वाइब्स बहुत पॉजर्टिव और स्ट्रॉंग रहती है, जिसकी वज़े से आसपास के लोग इनकी तरफ बहुत जल्दी अट्रैक्ट हो जाते हैं, इनको भीड से अलग दिखना और अल इनको परफेक्ट चीजे बहुत अच्छी लगती हैं, इनकी लव लाइफ की बात करें तो इने सच्चा प्यार मिल जाता है, इने एक बहुत अच्छा लाइफ पार्टनर मिलता है, लेकिन बहुत स्ट्रॉगल करने के बाद, इने जिन्दगी में कोई भी चीज आसानी से न भी जाते हैं, ये लोग कुछ ऐसे होते हैं कि जो इने प्यार देगा, ये उने ही प्यार देंगे, जो इनकी कैर करेंगे, ये खुद से कुछ भी नहीं करते हैं, लेकिन हो सकता है कि ये उनसे ज्यादा उनकी कैर करें, उनसे ज्यादा उनसे प्यार करें, लेकिन ये ऐसे ही होते हैं ये दूसरों के साथ जादा घुला मिलना पसंद नहीं करते हैं इसलिए इनके बहुत गिने चुने दोस्त होते हैं इन्हें हम Special Children of God कह सकते हैं क्योंकि इन पर भगवान की कुछ अलग ही महरबानी रहती है आप आगे किस लेटर के नाम की Personality के बार में जादा माबाप का सपोर्ट बच्चों को अपाहिज बना देता है इसलिए गिरने दो खड़े होने दो गिरने दो समहलने दो जितना गिरेंगे उतने मजबूत होंगे तुम्हारे बच्चे बिजनेस में व्यापार में गिरने दो सम्हलने दो मझबूत होंगे क्योंकि तुम प्रापर्टी तो दे सकते हो पर अनुभव नहीं दे सकते तुम बैंक वैलेंस दे सकते हो अपने बच्चों को पर अनुभव तो समय देगा हा या ना तजरुबा कोई बाप अपने बेटे को प्रापर्टी दे सकता है तजरुबा नहीं दे सकता क्या कहते हैं आप लोग तजरुबा तो सौ बार गिरने के बाद आएगा हा या ना इसलिए गिरने दो बच्चों को समहलने दो जिम्मेदार बनाओ उन बच्चों को अठारा साल बीस साल पच्चिस साल का होते ही कंदे पर बजन रख दो घर ग्रहस्ति चाल लोगों का पती अपनी अपनी पत्नियों का डिमांड पूरा करता है यह मेरा पती है जो खाली हमको टेंसन ये देता है मिट्टी का मटका और परिवार की कीमत सिर्फ बनाने वाले को पता होती है तोडने वाले को नहीं रोज लड़ो और चाहे खूब जगड़ा करो लेकिन परिवार से अलग होने की कभी मत सोचो क्योंकि उन पत्तों की कोई कदर नहीं होती जो पेड़ से अलग होकर गिर जाते हैं जिन्दगी में कोई रोकने टोकने वाला है तो उसका एहसान मानिए क्योंकि जिन बागों में माली नहीं होते वो बाग जल्दी ही उजड़ जाते है जाडू में जब तक बंधन होता है तब तक वो कचरे को साफ करता है बंधन खुल जाने पर जाडू खुद ही कचरा बन जाता है इसलिए हमेशा अपनों के बंधन में रहे चाहिए चाह मंदिर की चौकट को चूकर ही प्रवेश करे साथ घंटा बजा कर कुछ देर उसके नीचे खड़े रहे बेटी के माता पिता को कभी तीरत जाने की जरुवत नहीं पड़ती बेटी के माता पिता जिस बेटी ने तुमारे घर में जनम लिया है बस बेटियों से एक बात कहना चाहूंगा माता पिता के घर में बेटी जनम लेती है तो माता पिता को तीरत जाने की जरुवत नहीं पड़ती सारे तीरत बेटी का जहां जनम होता है वहां आ जाते हैं बस बेटी से एक निवेदन है कि अपने माता पिता को कन्यादान का मुख का जरूर देना कहीं गलत जगा मत चलिए पती को हमेशा पतनी का साथ देना चाहिए ससुराल मैना एक इस्त्री के लिए कोई नहीं होता सास, ससुर, देवर, ननन्द ये सब एक गुट में हो जाते हैं एक पक्ष में हो जाते हैं और सारे मिलके बहू को गलत कहते हैं तुम ही गलत हो तुम ही गलत हो अब जब सारे लोग एक को गलत कहेंगे तो उस एक का साथ देने वाला कोई तो हो उस समय साथ देने वाला कौन हो उसका पती पती समझाए सबको हाँ मा ये आरोप लगा सकती है कि तू तो पतनी की साथ देगा मैं तो जानती थी ऐसा मा बोलीगी फिर आपको लगेगा मा का साथ देना चाहिए साथ पतनी का और मा का नहीं साथ सच का देना चाहिए उस समय ये देखना चाहिए कि गलती किसकी है यदि गलती पतनी की है तो समझाओ और गलती मा की है तो मा को बोलो